कुमार, अजीत अंजुम, पुण्य प्रसून वाजपेयी, आरफा खानम शेरवानी, नवीन कुमार, अंबुज कुमार, साक्षी जोशी, प्रज्ञा मिश्रा, दीपक शर्मा, अशोक वानखेड़े। ताकत दे दी है कि सोशल मीडिया पर आप चाहे जिस भी स्वतंत्र पत्रकार को सुनते होंगे, अब वो सब के सब भयंकर खतरे के बीच आ गए हैं। 6 अप्रैल 2023 को केंद्र सरकार आईटी एक्ट कानून लेकर आई है। इसके तहत किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जो खबर PIB को लगेगा कि ये ठीक नहीं है, फॉल्स है या मिसलीडिंग है, तो सरकार का अधिकारी तुरंत फोन उठाएगा और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कहेगा कि ये वाली खबर इस वेबसाइट से या फिर इस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से, इस चैनल से तुरंत।
Lies of Indian political parties, facts of Indian political party, साल में अगर ये एक बुक छप जाए बाय CPDR, APDR और जितने भी संगठन देश के लिए काम कर रहे हैं कि इन्होंने कितना फॉल्स केसेस किया, कितना लोगों को जेल में बैठाया, कितना लोग बेकारण जेल के अंदर है, अगर ऐसा कोई बुक छप जाए हर ईयर election के पहले, माने हर ईयर मार्च जब एंडिंग हो रहा हो, एक पॉलिटिकल पार्टी का भी अंत होना चाहिए या तो उसका अच्छी तरह शुरू होना चाहिए अगर वो देश के हित में काम कर रहा हो। महीने में एक दिन आप कोई भी संगठन कर रहे हो, आप रास्ते के ऊपर टेबल लेकर बैठकर ये प्रचार कर रहे हो, ये बुक खरीद कर, उसके साथ आपका लीफलेट के आपका सोशल संगठन क्या कर रहा है, और अगर आपका सोशल संगठन कुछ कर रहा है तो किसी यूट्यूबर के साथ जुड़कर आप वो पूरा देश को दिखा रहे हैं, क्योंकि वो टाइम आ गया है जब आपको newspaper पढ़ना पड़ेगा, आपको फिजिकली कांटेक्ट रखना पड़ेगा, क्योंकि सोशल मीडिया को बीजेपी वाले किसी ना किसी दिन बहुत जल्दी बंद कर देंगे। ये न्यूज़ देखिए, PIB को पार्लियामेंट्री सेशन जब ख़त्म हो गया, ये पार्लियामेंट्री सेशन ये लोग विचार भी नहीं करने दिए, सबका मुंह बंद कर दिया, आ, माइक को ऑफ कर दिया, तब जाके इन्होंने डिसीजन लिया। PIB को एक रिपोर्ट दिया गया है, जिसका भी मर्जी आप चाहें न्यूज़ बंद कर दे सकते हैं। अगर वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट में आवाज़ होगा तो उसी का मुंह बंद किया जाएगा। अगर डरपोक गवर्नमेंट नहीं होगा तो वो देश वाले से डरेगा क्यों? अगर आप अच्छा काम कीजिएगा तो आप किसी से भी क्यों डरिएगा? डरने का कारण एक ही होता है, जब आपको इतिहास का पन्ना पोस्ट देना पड़ता है और कांग्रेस को लेके बार-बार बोलना पड़ता है, इसका मतलब है आप राहुल गांधी से लास्ट आठ साल से डर रहे थे and this was the extreme step.
आज कांग्रेस का सबसे बड़ा दुखद घटना ये है कि ये लोग ठीक तरह अपना विचार भी वक्त नहीं कर पा रहे हैं। अभी तक आपने चांद देख रहे थे, अब हम थोड़ा कैमरा को नीचे की तरफ लाएं, मेरे तरफ, क्योंकि आज हम लोग जो बात करने जा रहे हैं उसका नंबर है 25231। आपको क्या मालूम है कि हमारे देश में जो जो इंटरेस्ट लेते हैं बैंक वाले, इंटरेस्ट लेते हैं सूदखोर वाले, इंटरेस्ट लेते हैं जो लोग ऋण देते हैं गांव में, कहीं कहीं ये 60% भी है बंगाल में, जिन्होंने ये सूद का आविष्कार किया उनका नाम क्या था? आपको किसी को भी नहीं मालूम। उसके कारण 25231 माने जो लोग डेट लोन ले रहे हैं, लोन नहीं दे पा रहे हैं, वो सुसाइड कर रहे हैं डर के मारे। इसका मतलब लास्ट 3 साल का जो ये फिगर है शायद ठीक नहीं होगा, क्योंकि हमारा देश का डाटा अभी भी गांव में पहुंच ही नहीं पाता होगा, जहां पर लॉ भी नहीं पहुंच पाता होगा। सोचिए सुप्रीम कोर्ट का कोई जज लास्ट 75 साल में ऐसा कोई फरमान जारी कर रहा है कि हमारे देश से गरीबी दूरीकरण के लिए कहाँ कोई टीम बना, काउंसिलर्स लोग को कैसे इन्वॉल्व करके देश से गरीबी हटाया जाए, कोई भी बस्ती बारी नहीं रहेगा, वो बस्ती बारी के हर आदमी को उसका पेपर, लीगल पेपर देकर उस घर को सुंदर सा बनाकर, उस बस्ती बारी में बाथरूम्स, लैट्रिन्स बनाकर, उधर टैंकी लगाकर ऊपर, ताकि आग लगने के साथ साथ वो लोग ही बुझा दे सकें और हर घर में सोलर हो। आप सोचिए हमारे देश के सीजीआई ऐसा कोई फरमान जारी कर रहे हो गवर्नमेंट के लिए that you have to get it implemented within 3 years of time. तो गवर्नमेंट को क्या करना पड़ेगा, हर सोशल ऑर्गेनाइजेशन को बनना बोलना पड़ेगा, आप लोग ये काम करा के ऑनलाइन में बिल पेमेंट कर दो, हम लोग आपको पेमेंट कर देंगे from the PM care fund. ये हमारे देश के चौड़े छाती वाले जिसको 23 करोड़ लोग अंधों के जैसे विश्वास कर कर फॉलो करते हैं, ये लोग हमारे देश का अंधकार ला रहे हैं। कोई प्राइम मिनिस्टर या होम मिनिस्टर इसके लिए दायी नहीं होंगे। आज जब रिश्रा में दंगा हुआ, अभी पता चला जो वो लड़का बिहार से आया था, जो बीजेपी का मेंबर है, ये बच्चे लोगों को भी मालूम है, दिल्ली दंगे में बाहर से लोग लाए गए, दिल्ली में दंगा कराया गया। दंगा is very much Indian made, माने मेड इन इंडिया। ये हमारे देश का रन बीजेपी वाले आरएसएस के साथ मिलकर बैठकर बना रहे हैं ताकि देश को बिगाड़ कर कुछ हिंदू लोगों को समझा सके जो हमारा देश, देखिए बांग्लादेश पाकिस्तान से डर रहा है, पाकिस्तान से क्या डरिएगा, 72 साल एग्रीमेंट ऑफ वॉर चल रहा है। एग्रीमेंट ऑफ वॉर मतलब कुछ लोग इंडिया के इनकम करेंगे, कुछ लोग पाकिस्तान के इनकम करेंगे और हमारे देश के कुछ यूथ मरने के लिए तैयार रहेंगे, तभी ना जाके युद्ध होता है। सोचिए 75 साल में क्या कोई भी इंटेलिजेंट आदमी पैदा नहीं हुआ दोनों देश में जो एग्रीमेंट कर सके।
बाहर जाके इतना एग्रीमेंट होता है। हम इसी बुक का बात कर रहे थे कि हमारे देश में जो लोग देश हित के लिए काम कर रहे हैं उनको एक बुक छापना पड़ेगा, एक छोटा book, the lies of political parties in last one year, dated सोचिए 2022 अप्रैल से 2023 मार्च तक इन्होंने क्या-क्या झूठ बोला एवं झूठ बोलने के लिए, अ, हमारे देश के जो नागरिक है उन्होंने कितना मार्क्स काटा। सोचिए आपको भगवत गीता मिल जाएगा, आपको रेलवे टाइम टेबल मिल जाएगा, आपको एयरप्लेन का टाइम टेबल मिल जाएगा, हमारे देश में कौन से यूनिवर्सिटी टॉप कर रहा है, सब कुछ मिल जाएगा। बट हमारे देश में झूठ बोल बोल कर हमारे देश के पॉलिटिकल पार्टी देश का जो सत्यानाश कर रहे हैं ये आपको कहीं नहीं मिलेगा। उसके साथ अगर टिप्पणी मिल जाए हमारे देश में जो लोग, अ, नोबेल लाए हैं, जो लोग पद्मश्री लाए हैं, तब जाके आपको समझ में आएगा हमारा देश कौन से तरफ जा रहा है। अभी हमारा देश 1947 से 1857 तक पहुंच गया है, अब उसके पीछे भी जाने का बीजेपी गवर्नमेंट कोशिश कर रहा है मुगल साम्राज्य को उठाकर। अरे ना मुगल साम्राज्य को आपने बैठाया, ना राजा लोग को बुलाया, ना राजा लोग हारे, ये तो भूल ही जाइए। आपके अंडर में जो अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ा है, 2 करोड़ जॉब देने के बजाय 2 करोड़ जॉब आप खा रहे हैं, उसका इतिहास कौन लिखेगा? I request everyone, read newspaper, be connected locally at least once a month through your mandir, through your masjid, through your church, और come on the road to at least talk to Indians. जो हमारे देश में क्या चल रहा है, you will get a very clear picture. Social media को कभी भी गैग कर दिया जाएगा, यूट्यूबर्स लोग को कभी भी डिलीट करके उनका पूरा चैनल ही उठा दिया जाएगा। देश का भविष्य है नागरिक को महीने में एक दिन टेबल लेकर हर सोशल संगठन के साथ रास्ते में बैठकर काम करना पड़ेगा। क्या करना है, महीने में एक दिन social capital बनाना है। आपका जो घर का पुराना खबर कागज खाता बुक्स है, बच्चे लोगों से जमा कराइए, माँ लोगों से जाए- जमा करवाइए, बहन लोग से जमा कराइए। हम लोग श्रीरामपुर में कर रहे हैं। सेकेंड संडे शाम को 5 बजे श्री श्री शीतला मातार मंदिर हम लोग आकर ये जमा करके, हमारे श्रीरामपुर में 29 वार्ड है, हर जगह 7 जन माँ लोगों का कमेटी भी बना रहे हैं। श्रीरामपुर का एक ग्रुप है जिनका नाम अभी नहीं ले रहे हैं क्योंकि एकदम ठीक ठाक काम वो कर पाते नहीं है बोलकर नाम नहीं ले रहे हैं। They are trying to reach 5000 पूजा मंडप जहाँ से माँ लोगों का पेंशन होगा, and we are trying to reach to किसान संगठन। किसान लोगों को भी रास्ते के ऊपर रास्ता बंद नहीं करके, ट्रैफिक का कोई गंडगोल नहीं करके, किसी भी छुट्टी के दिन रास्ते के ऊपर बैठकर सिटीजन्स लोग के साथ कनेक्ट कीजिए, तब जाके हमारा देश का सबसे बड़ा इकोनॉमिक मूवमेंट होगा। हमारे देश में ऑलरेडी मुस्लिम लोगों का संगठन है, उनका सोच है कि हम लोग सूद नहीं लेंगे किसी को पैसा उधार देने से। हमने ये प्रोजेक्ट 2013 में हावड़ा के सोसाइटी में शुरू किया था, बट वो लोग कांटेक्ट नहीं रखते हैं ताकि मेरा नाम हो जाए। हमको मेरा नाम का ज़रूरत नहीं है, हमको काम करने के लिए हम ये चैनल चलाते हैं। इसलिए हम बहुत कम चैनल में बोलते हैं, बहुत कम एपिसोड में बोलते हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। आप लोग भी बिना सूद का काम शुरू कर सकते हैं, उससे भी आप लोग 20 परसेंट इनकम कर सकिएगा और जो लोग ऋण लेगा उनको 10 परसेंट इंटरेस्ट दे पाइएगा। आपका कमेटी का इनकम होगा 10 परसेंट, जो लोग ऋण लेंगे अपना ही पैसा जमा करके उनको मिल सकता है 10 परसेंट एंड 80 परसेंट पैसा बिना सूद का आप खटा सकते हैं, ताकि मिडिल क्लास आस्ते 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 बड़ा आदमी बनता रहे, क्योंकि वो हर महीना social capital भी तैयार कर रहा होगा। Welcome to new India. New India मतलब फिर से किसी को रीबिल्डिंग करना नहीं, किसी को तोड़ना नहीं, एक नया सोच जो नागरिक को नागरिक के साथ जोड़ कर रखेगा। कम वाट में महीने में एक दिन जरूर से लोकली कनेक्टेड रहिए, तब जाके हमारा देश शायद खुद का भविष्य लिख सके खुद अपने ही हाथों से। एक बाबा माँ सिर्फ बच्चे को स्कूल नहीं भेजेंगे, नौकरी के लिए कोशिश नहीं करेंगे, लाखों खर्चा कर कर कोई स्कूल से पढ़ा के जब घर वो बच्चा आएगा तो उसके पास अगर नौकरी ही नहीं होगा तो कौन सा देश का बात कर रहे हैं? जो लोग देश के बाहर जाके, बाहर में जाके नौकरी करेंगे उनका बात कर रहे हैं। हमारे देश में क्या चीज़ का कमती है? सिर्फ एक चीज़ का कमती है, विश्वास नहीं है, कमिटमेंट भी नहीं है। इसलिए मंदिर में जाके आप जितना भी प्रार्थना कीजिए वो सिर्फ एक ही बात कह रहा है, खुद करके दिखाओ तब मैं भी तुम्हारे साथ रहूँगा। आज के लिए बस इतना ही। bhabna mukh देखते रहिए, शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर से कीजिएगा। Be with social workers, be with YouTubers. Thank you very much. I am Naresh Jain.